यहाँ एक तरफ देश हिंदू मुस्लिम दंगों से उबल रहा है, वहीं अगर मदरसा हिंदुओं के लिए शरणस्थली बन जाए तो सच में भारत की विभिन्नता में एकता को प्रदर्शित करता है और बताता है कि आज भी सबसे बड़ा धर्म सिर्फ और सिर्फ इंसानियत ही है। देश सांप्रदायिक तनाव के दौर से निकल रहा है। हिंदू और मुस्लिम एक दूसरे के साथ ना खड़े होकर एक दूसरे के विपरीत खड़े हुए हैं, लेकिन फिर भी कई जगहों से ऐसी तस्वीरें सामने आती हैं जिनसे एक उम्मीद जग जाती है कि एक ना एक दिन सब कुछ फिर से ठीक हो जाएगा। Assam का हाल तो किसी से छिपा नहीं है। बाढ़ ने पूरी तरह से तबाही मचाई हुई है। बाढ़ की वजह से सामान्य जीवन पूरी तरह से अस्त व्यस्त हो गया है। लाखों लोग बेघर हो गए हैं और ये उम्मीद लगाए बैठे हैं कि कहीं ना कहीं से रहने और खाने पीने का कोई सहारा मिल जाए। बीबीसी की एक रिपोर्ट के अनुसार तिलपुकड़ी इलाके के एक मदरसे को राहत केंद्र बना दिया गया है ताकि बाढ़ग्रस्त लोगों को सहारा मिल सके। ये लोग बाढ़ में अपना घर, खेत, खलिहान सब कुछ गंवा चुके हैं। इस रिलीफ कैंप में 468 लोग हैं, जिसमें से 179 आदमी, 165 औरतें और 124 छोटे बच्चे हैं। इनके अलावा इस कैंप में कुछ ऐसी महिलाएं भी हैं जो प्रेग्नेंट हैं इस टाइम पे। इनके अलावा डिफरेंटली एबल्ड लोग भी हैं। मदरसे की देखभाल करने वाले सिराजुद्दीन बताते हैं कि वो कैसे इन सब लोगों के लिए रहने और खाने पीने का इंतजाम कर रहे हैं। कुछ तस्वीरें कोरोना काल में भी सामने आई थीं, जब कई मुस्लिम्स ने हिंदू शवों का अंतिम संस्कार करवाया था। यहाँ एक तरफ धर्म के नाम पर सिर्फ और सिर्फ नफरत परोसी जा रही है, वहाँ ऐसी तस्वीरें भी हैं जो असली हिंदुस्तान को पेश करती हैं। सोशल मीडिया पर इस पर कई तरह के रिएक्शन भी देखे जा सकते हैं। रतन सिंह नाम के एक यूजर लिखते हैं कि ऐसे लोगों की वजह से ही इंसानियत जिंदा है। डॉक्टर रविकांत भी लिखते हैं कि मानवता का कोई धर्म नहीं होता, सराहनीय प्रयास मदरसा द्वारा। वहीं मोहम्मद साजिद लिखते हैं, सभी हिंदू भाइयों को मदरसा और सभी मुस्लिम भाइयों को मंदिर का सम्मान करना चाहिए। ना जाने कब संकट की स्थिति में ये धार्मिक स्थल ही एकमात्र जीवन यापन का साधन बन जाए। वहीं नासिम अख्तर लिखते हैं, मानवता से बड़ा कुछ नहीं, इन लोगों और हम सबको जीना जरूरी है, मानवता को बचाना जरूरी है। जय हिंद। आप लोगों का इस बारे में क्या सोचना है प्लीज़ कमेंट जरूर कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सब लोगों को पता चले कि मानवता आज भी जिंदा है।